मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग? तो भाई साहब स्वागत है आपका एक और नेक्स्ट वीडियो में। हमारे सामने जो गाड़ी खड़ी है X U V seven double O X five variant खड़ा है इसका, इसके बारे में बात करेंगे। एक्स शोरूम प्राइस अट्ठारह लाख उनतीस हज़ार रुपये। कंपनी ने प्राइसिंग घटा दिए हैं, फीचर बढ़ा दिए हैं, फीचर बहुत सारे बढ़ गए हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। एक चीज़ और बता देता हूँ कि फाइव सीटर खड़ी है हमारे सामने, इसमें आप फाइव सीटर ले सकते हो, सेवन सीटर ले सकते हो, ऑप्शन आपके पास आपके पास है, चॉइस आपकी है। पेट्रोल ले सकते हो, डीजल ले सकते हो, ऑटोमेटिक ले सकते हो, मैनुअल ले सकते हो, तो ये सारी चीज़ें का ऑप्शन आपके पास है। और इसके ऑन रोड प्राइस जो मैं आपको बताऊँगा साढ़े इक्कीस लाख रुपये तक ये इसके ऑन रोड प्राइस जा रहे हैं। और ये ए एक्स फाइव वेरिएंट है, मैं आपको फिर बता रहा हूँ, ठीक है। प्राइसिंग कम कर दी है कंपनी ने, चीज़ें बढ़ा दी हैं, क्या क्या चीज़ें बढ़ाई हैं वो सब बातें बताऊंगा। पूरी वीडियो को एंजॉय करना, वीडियो को लास्ट तक देखना और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वाली वीडियो होने वाली है ये। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रोफाइल पे नज़र मारो आप, भाई साहब प्रोफाइल पे देखो, मतलब कितने धांसू और लाजवाब वाले लुक्स पहले वाले ही, कोई चेंजेस नहीं हुए। फ्रंट में देखोगे हेडलाइट्स में यहाँ पे आपको एक बड़ी सी डी आर एल मिल जाती है देखने के लिए, बड़ी शानदार लुक्स जो पहले हैं। यहाँ पे आपका लो बीम का है, ठीक है, यहाँ पे हाई बीम, और इसके साथ साथ बहुत ही ज़्यादा चीज़ एक बड़े शानदार यहाँ नीचे मिलता है, यहाँ पे बूस्टर, ठीक है। अस्सी से ऊपर की स्पीड पे चलाओगे ऑटोमेटिक ही आपका बल्ब में जल जाता है। पूरा एलईडी का सेटअप है, एलईडी में सारी चीज़ें रहने वाली, नीचे फोग लाइट, ठीक है, फोग लैम्प का ऑप्शन नीचे आपको मिलेगा। तो ये पूरा लुक निकल के आता है। अट्ठारह सौ नब्बे एम एम की इसमें आपको चौड़ाई मिल जाती है, अट्ठारह सौ नब्बे एम एम, बहुत बढ़िया यार, बहुत लाजवाब। वहीं साइड का कुछ इस तरीके का रियर लुक निकल के आता है। साइड में देख लो, छियालीस सौ पचानवे एम एम की लेंथ है गाड़ी की, four six ninety five M M की लेंथ, ठीक है। दो सौ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल रहा है। और भाई साहब सत्ताईस सौ पचास एम एम का व्हील बेस, यहीं सत्रह इंच के आपको ये diamond cut alloy two thirty five sixty five R seventeen, सत्रह इंच सेवनटीन इंच के मिल रहे हैं आपको देखने के लिए, तो बड़े लाजवाब वाले। और आगे भी डिस्क, पीछे भी डिस्क, चारों तरफ आपको डिस्क ब्रेक मिलने वाले हैं। ऐसा नहीं है आगे डिस्क है पीछे ड्रम है, वो सॉरी आगे ड्रम पीछे डिस्क है, ऐसा कुछ भी नहीं है। चारों में ही डिस्क ब्रेक मिलने वाले हैं आपको। व्हील बेस मैंने आपको बता दिया, उसके ग्राउंड क्लियरेंस बड़ा मस्त लगने वाला है। ओ आर बी एम पे इंडिकेटर मिलेंगे, ये आपको एडजस्टमेंट एडजस्टमेंट मिल जाएंगे इसके आपको अंदर से ही, बट फोल्ड नहीं हो पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे डोर हैंडल देख लो, वही पहले वाला प्रीमियम फील, बड़ा लाजवाब वाला जो कि यहाँ पे मिल गया था। ऊपर रूफ रेल और B pillar blackout, C pillar भी ब्लैकआउट, ग्लॉसी ब्लैक है, यहाँ देखो ग्लॉसी ब्लैक, ये चीज़ बड़ी शानदार है, ग्लॉसी ब्लैक। पूरा अपना फ्रंट का साइड का लुक मैंने बता दिया। और ये जो आपका सिक्सटी लीटर साठ लीटर का फ्यूल फिलर कैप कैपेसिटी इसके अंदर आपको मिल जाती है, भाई साहब बहुत ज़्यादा मिल जाती है, ठीक है। ओवरऑल लुक हो गया, देख लो साइड से दोबारा, बड़ा एकदम लाजवाब वाला लुक है यार गाड़ी का। पीछे वाले लुक की बात करेंगे, रियर से कैसी लगती है, क्या क्या चीज़ें मिलती है। व्हील बेस मैंने आपको बताया, इसके अंदर सत्ता सत्ताईस सौ पचास एम एम का व्हील बेस है, अंदर से बड़ा शानदार वाला स्पेस मिलने वाला है, बैठ के मज़े आ जाने वाले हैं, ठीक है। रियर लुक ये देख लो, इस तरीके के लाइटिंग का सेटअप है। ऊपर इंडिकेटर मिल जाता है, जब आप इसको ऐसे जलाते हैं ऐसे जलता है, ठीक है। इंडिकेटर की प्लेसमेंट है और day and night all time running आपको ये आपको टेल लाइट मिल रही है। नीचे आपका स्टॉप लैंप है, यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। यहाँ बराबर में आपको इंडिकेटर की placing, XUV 700 की बैजिंग और नीचे AX5 की मार्किंग है, ये चीज़ मिल जाती है। ऊपर शार्फन एंटीना है, यहाँ पे आपका स्पॉइलर, ठीक है, हाई माउंटेड स्टॉप लैंप, यहाँ पे वॉशर यूनिट है, वाइपर है ना तो वॉशर यूनिट है, डिफोगर भी है, ये चीज़ हो गई। और एक चीज़ देखो, खास चीज़ दिखाता हूँ, कैमरा नीचे देखना, कैमरा मिल रहा है, पहले नहीं आता था इस वाले वेरिएंट में, अब कैमरा आ रहा है। नीचे दो दो सेंसर्स हैं और सिल्वर कलर की स्प्लिट प्लेट आगे की तरह ही पीछे भी आपको मिल जाती है। यहाँ पे रिफ्लेक्टर और यहाँ पे भी रिफ्लेक्टर, ठीक है। ये हो गया लुक। ये अंदर की तरफ बात करेंगे, डोर का ट्रिम देख लो, ब्लैक है, बीच कलर है, यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक भी है, तो ग्लॉसी ब्लैक पकड़ेंगे, बड़ा प्रीमियम वाला फील आपको आने वाला है, बड़ा लाजवाब वाला फील कराता है यार ये यहाँ से, ये जो हैंडल है इसका। तो यहाँ पे पावर विंडो के यूनिट्स हैं, यहाँ पे पीछे के यूनिट्स भी हैं, ठीक है। अप एंड डाउन आपको यहीं से वन टाइम मिल जाएगा और यहाँ पे और भी हम आपके हो जाएंगे एडजस्ट। नीचे आपका बोतल होल्डर, यहाँ पे अम्ब्रेला होल्डर, ये चीज़ मिल जाएगी। चारों दरवाजों पे चार स्पीकर्स, एक एक स्पीकर मिल रहा है, दो ट्यूटर मिल रहे हैं, एक वहाँ पे अंदर और एक यहाँ पे। साउंड भाई साहब लाजवाब वाला है, मतलब हाई लेवल वाला। सीट्स बड़े लाजवाब मिल रहे हैं, अंडर थाई सपोर्ट आप देख लो इसके अंदर, बहुत ही बढ़िया सपोर्ट, मतलब मामला बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है स्पेस के मामले में। Height height adjustment, recline adjustment आपको इसमें सब मिल जाएंगे। एयरबैग्स की बात करूँ, चार मिलते हैं, दो हैं फ्रंट में मिलते हैं, एक दो और दो मिलते हैं कर्टन यानी पिलर्स के ऊपर, ठीक है, कर्टन्स में मिल जाते हैं। चार एयरबैग्स हो गए, हेडरेस्ट आपको एडजस्टेबल मिल रहे हैं। अब बैठ के बात करेंगे भाई साहब, बैठ के क्या माहौल है गाड़ी का, ये देख लो, लुक देख लो भाई साहब इसका, मतलब चेंजिंग भी बताऊंगा। ये चीज़ स्टीयरिंग पे आप जितने कंट्रोल्स मिल रहे हैं, पहले ऐसा कुछ नहीं आता था, अब मिल रहे हैं। शफल करने के लिए सारे कंट्रोल्स हैं, क्रूज कंट्रोल मिल गए हैं, पहले आपको नीचे मिलते थे, अब आपको स्टीयरिंग पे मिल गए हैं इस वाले वेरिएंट में। तो ये वाली चीज़ चेंज हुई है, पहले नहीं आती थी, ठीक है। इसको आप इग्निशन ऑन करते हैं, फिर मैं आपको दर्शन कराता हूँ इस चीज़ के। ये देखो यार, या क्या लाजवाब वाला फील यहाँ पे भाई। जब ये वाली चीज़ देखते हैं ना, बड़ा लाजवाब वाला मजा आ जाता है। यहाँ पे देखो पी क्यों लिखा रहा है, क्योंकि हम ऑटोमेटिक में बैठे हैं फिलहाल, इसलिए पार्किंग मोड पे है, इसलिए यहाँ पे पी लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। स्टेयरिंग स्टेयरिंग को बता, हाँ स्टेयरिंग बताता हूँ। एडजस्टमेंट देख लो इसकी, टिल्ट है, टेलीस्कोपिक ये नहीं है, ठीक है, आगे पीछे हो सकता है मतलब बस, और ये अंदर बाहर नहीं होगा। यहाँ पे महिंद्रा का लोगो है, क्रूज कंट्रोल के कंट्रोल्स यहाँ पे मैंने दे रखे हैं, बता दिया आपको, ठीक है। और यहाँ पे शफल कर सकते हैं, ये जो सारे बटन हैं, ठीक है, मतलब अपनी पूरा आप क्लस्टर है अपना, यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं वन बाय वन करके। और कुछ फीचर्स भी हैं इसके अंदर, वो भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा, वो भी मैं आपको बताऊँगा। जैसे कि सिक्स इसके ऊपर दो चार छः, यानी कि छः बटन आप देख रहे हो यहाँ पे सामने देखोगे, यहाँ से आप इस तरीके से यहाँ करोगे ना तो देखो वहाँ पे आपको लिखा हुआ आ रहा है, वहाँ पे से आप तमाम चीज़ों की इन्फॉर्मेशन यहाँ से चेंज कर सकते हो। और भाई साहब यहाँ से बाहर तक के टेम्परेचर की जानकारी आप इसी गाड़ी में बैठे हुए यहीं से ले सकते हो। मतलब इसमें ना ट्रांजिशंस जैसी चीज़ें भी दे रखी हैं, और मैं आपको बताऊँ इसमें ना टेलीमेटिक्स के फीचर्स भी दे रखे हैं बहुत सारे। और ये देखो कैसे चेंज हो जाती हैं सारी चीज़ें, मतलब वहाँ से आप इन्फॉर्मेशन लेंगे और सारी वन बाय वन करके आपके सामने पूरी गाड़ी की इन्फॉर्मेशन आपके सामने ही क्लस्टर में ही ये यहाँ से दिखा देगा, शफल करके आप देख सकते हैं। इसको बड़ा करना चाहोगे दोबारा इस तरीके का आ जाता है, ठीक है। ये हो गए भाई साहब इस तरीके का यहाँ पे पूरा का पूरा माहौल। और ये वन बाय वन करके जो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत ही तमाम फीचर है, घंटों लग जाएंगे वन बाय वन करके बताऊँगा तो, ठीक है। यहाँ देख लो, यहाँ पर आपको पूरा स्पीड का मीटर मीटर की चीज़ दी जाएगी, यहाँ पे पूरा टैको का दिखेगा बराबर में, ठीक है। और यहाँ पे फ्यूल गेज है और यहाँ पे टेम्परेचर है, ठीक है। और यहाँ ऊपर देख लो, यहाँ पे भी कुछ साइंस आपको देखने के लिए मिल जाते हैं शफलिंग के लिए। मतलब यार इतने सारे फीचर हैं इसके अंदर, तेरह तेरह फीचर डाले गए हैं। यहाँ पे हेडलैम्प्स के यूनिट आ गई, वो भी मैनुअल वाली, और यहाँ पे वाइपर्स की यूनिट है, ये भी मैनुअल वाली, ऑटोमेटिक नहीं है इसमें, ठीक है। तो मैंने ये देखो ये चीज़ इसके अंदर बढ़ गई है और इसकी ये वाली चीज़ भी बढ़ गई है यार। ये दोनों के दोनों सवा दस इंच की स्क्रीन्स हैं, ठीक है। ये जो इंफोटेनमेंट के सिस्टम है यहाँ पे भाई Android Apple, Android Auto, Apple car play, वो भी वायरलेस यहाँ पे सपोर्टिव है। बहुत सारी चीज़ें इसमें एड ऑन और की गई हैं। और यहाँ से आप मतलब नेविगेशन जो गाड़ी का इनबिल्ट इनबिल्ट वाला नेविगेशन है वो हमेशा ऑन रहता है। और भी बहुत सारे तमाम फीचर जैसे इसमें जान, मतलब भाई एक एक करके बताऊंगा ना, समझाऊंगा, घंटों पी जाएंगे हमारे, घंटों, बहुत ही सारा टाइम ले लेंगे और मैं आपको वन बाय वन करके बता भी नहीं पाऊंगा, इतना सारी चीज़ें हैं। मतलब एसी वेंट की यूनिट है और यहाँ पे एसी जो है ये मैनुअल है, ठीक है। और उसकी कूलिंग मतलब तोड़ नहीं है यार, बड़े तगड़े वाले कूलिंग है। कुछ बटन्स मिल रहे हैं यहाँ पे, हज़ार लाइट का बटन है, देखो यहाँ पे आपको वो बिलिंग हो रही होगी, दिख रही होगी, ठीक। तो सेकंड नंबर वाला जो हमारा बटन है ये वन टच का है, होम में आ जाओगे आप वन टच से ही, ठीक है। सारी विंडो कैंसिल हो जाएंगे और आप यहाँ से बिल्कुल बंद होकर इनको वन टच में आ जाओगे। थर्ड नंबर का सेंस स्क्रीन सेवर का है, यहाँ से देखो स्क्रीन सेवर कर सकते हो। और यहाँ पे फ़ोन रखने के लिए कुछ स्पेस दिया गया है और यहाँ पे लंबा रख के इस तरीके से भी आप लिटा के फ़ोन रख सकते हो, ठीक है। ट्वेल्व वोल्ट का यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट है, है, ठीक है। चार्जिंग का वैसे पोर्ट पीछे मिलता है इसमें, और आप यहाँ से भी ड्राइव मोड का भी बटन है उसमें, वो ड्राइव मोड से भी आप इसकी यहाँ से जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। और भाई साहब यहाँ पे देखो अगर फास्ट चार्जिंग वाला इसमें ऑप्शन आ जाता ना तो यार और ज़्यादा मज़ा आ जाता। मेरे अकॉर्डिंग तो मुझे लगता है फास्ट चार्जिंग का इसमें आपको फास्ट चार्जर पैड इसमें आपको मिल जाना चाहिए था, ठीक है। और ये आपका गियर नॉब है, ठीक है, लीवर है, इसमें आपको मैनुअल में जाएंगे सिक्स स्पीड मिलेगा और ऑटोमेटिक में वैसे सिक्स का ही मिलता है। बैक गियर में इंगेज करके देखते हैं तो यहाँ पे देखो गाइडलाइन आ गई। और एक चीज़ देखो यहाँ पे इसी टीएफटी में आप ये चीज़ यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। देखो इसको कैंसिल करके साइड का देखना हो, बीच का देखना हो, बीच को हटा के और पूरा का पूरा व्यू आपको लेना हो, स्क्रीन छोटी पड़ रही हो अगर, तो आप उसको भी यहाँ से साइड कर सकते हैं। और आपको इसको एक चीज़ है वन टच में बड़ा या यहाँ से छोटा भी इसको यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। इतने सारे एक तो ये फीचर हो गए टेलीमेटिक्स के, इसमें आपको तेरह फीचर्स इसके अंदर और मिल जाते हैं, मतलब इसी इंफोटेनमेंट सिस्टम में, इसी टीएफटी के अंदर। तो आप सोच लो यार इतने सारे फीचर हैं। मूविंग है गाइडलाइन भी बहुत बढ़िया। यहाँ पे देखो बोतल होल्डर है, यहाँ पे कुछ कॉइन वॉइन रख सकते हो आप, ठीक है। और ये आपका आर्म रेस्ट है, हार्ड और मतलब हार्ड मटेरियल है, सॉफ्ट में नहीं है, बट स्पेस बढ़िया वाला इसके अंदर है। देखो है ना, लाजवाब वाला स्पेस अंदर भाई साहब लाजवाब है पूरा। I R B M manual है और यहाँ पे आपको टिकट होल्डर ही मिलेंगे बस। देखो टिकट होल्डर यहाँ पे है, एक तो ये हो गया। अब इसको बंद करोगे यहाँ पे आपको यहाँ पे मिला टिकट होल्डर यहाँ मिल जाता है। यहाँ पे आपको सनग्लास होल्डर है, यहाँ पे कुछ लाइट, एक चीज़ यहाँ देखो लाइट का पूरा सेटअप देखो है ना, मस्त यार, लाजवाब है। इसमें एक एम्बियंट लाइट भी मिलती है, वो दिखाता हूँ आपको। यहाँ से सेकंड नंबर वाला जो भाई साहब, मतलब ऊपर की जो रोशनी है नीचे पड़ेगी, और जो सेकंड नंबर वाला आप यहाँ से इसको देखेंगे एस ओ एस है। एस ओ एस मीन्स मतलब जो मैंने टेलीमेटिक फीचर्स आपके सारी चीज़ें दिखाई थी वो मिल जाती हैं। देखो एम्बियंट लाइट है, एम्बियंट लाइट ये वाली जलती है, छोटा सा क्यूट सा फीचर है जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया भी लगता है। यहाँ तक पूरा में रोशनी आ जाती है थोड़ी बहुत। तो इसकी एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा मैं आपको, वहाँ से आप जलाएंगे ना, मतलब गाड़ी चलेगी, यहाँ पूरे में छोटी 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 लाइट आएंगी, बहुत ज़्यादा शानदार लगती है नाइट टाइम में, दिन में नहीं दिखेंगे देंगे। और यहाँ देखो ताबा तोड़ वाली चीज़, तो भाई ताबा तोड़ वाली फुल पैसा वसूल वाली चीज़ तो ये है हमारे पास अठारह लाख उनतीस हज़ार रुपये यार, और ऑन रोड पर साढ़े इक्कीस लाख रुपये। सनरूफ पैनारोमिक मिल रही है, मज़े लेने चाहिए बढ़िया वाले, ठीक है। ये हो गई। यहाँ पे भी आपको मिल जाएगा मिरर, वो भी शफलिंग के साथ, और यहाँ पे टिकट होल्डर यानी कि ये भी कार्ड होल्डर भी इस पर आपको मिल रहा है। ये चीज़ बढ़िया है। ग्लो बॉक्स है, यहाँ पे आपको टैब वैब रख सकते हो ऊपर की तरफ, और ग्लो बॉक्स का स्पेस बढ़िया वाला मिल रहा है यहाँ पे। तो ये पूरे अंदर की बातचीत हो गई है। एक बार भाई साहब और नज़ारे देख लो, नज़ारे दर्शन कर लो। इंटीरियर लाजवाब है जो इसका ये फर्स्ट कैबिन है ना यार, मतलब डैशबोर्ड के जो लुक हैं बहुत ही बढ़िया वाले हैं। अंदर देखो ये टायर की, यानी कि टायर की चीज़ें भी दिखा दे, टायर आपके बाहर हैं या अंदर है। यहाँ से एक चीज़ और कमी लगी मुझे, टी पी एम एस और होना चाहिए था इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में। यहाँ पे आपको देखो घुमा रहे हो ना, ये तो टायर की, चलो ये टायरिंग मॉनिटर हो गया, यहाँ पे टायर बता देता है कि आपको बॉडी से बाहर जा रहे हैं अंदर जा रहे हैं। पीछे के तो लुक देख लो भाई साहब, पीछे में भी कितना वाइड वाइड मिल रहा है। यानी कि मैंने आपको बताया था सत्ताईस सौ पचास एम एम का व्हील बेस मिल रहा है। तीन लोग तो ऐसे बैठेंगे, मतलब खुले खुले होके एकदम, बिछने का भी मतलब नहीं है। अंडर थाई सपोर्ट बहुत बढ़िया है, पीछे भी एसी वेंट मिल रहे हैं, यहाँ पे चार्जिंग सपोर्ट मिल रही है। आगे चार्जिंग का यूएसबी का कंफर्टेबल नहीं था, बट पीछे मिल रहा है, तो आपको छोड़ लंबा सा वायर लेना पड़ेगा, ऐसे करना पड़ेगा। पूरा सेटअप देख लो अंदर का, देखो ऊपर लाइट ही लाइट दिख रही है यार, लाइट ही लाइट, चांद सितारों वाला फील आने वाला है। और बीच में कोई आर्मरेस्ट नहीं मिलता क्योंकि ये फाइव सीटर सेवन सीटर का भी इसके अंदर ऑप्शन है, सिक्सटी फोर्टी का कोई भी ऑप्शन नहीं है, पूरी की पूरी सीट आपको आगे गिरानी पड़ेगी, स्पेस बढ़ जाएगा। ट्रिम की बात करें तो यहाँ पे आपका वही बीच ब्लैक सिल्वर कलर की फिनिश और आपको पियानो ब्लैक में भी ग्लॉसी मिल जाता है, नीचे आपको स्पेस मिल जाता है, ठीक है। अब पीछे की बात करेंगे यानी कि डिग्गी, बूट मीन्स डिग्गी की बात करेंगे। डिग्गी हमारी देख लो कितनी बड़ी यार, कितनी बड़ी, कितना बताऊँ आपको, बूट इस पर आठ सौ लीटर, साढ़े आठ सौ लीटर, कोई भी यार डिस्क्लोज है ही नहीं ऐसा, ठीक है। यहाँ पे देखो इस तरीके के और भी सीट्स लग जाती है ना पीछे की सेवन सीटर बनाने के, तो ये उसके हेल्पिंग हेल्पिंग पॉइंट्स हैं, यहाँ पे आपको लग जाती है तो यहाँ से और बड़ा बड़ा यानी कि सेवन सीटर में कन्वर्टेड इसको ऐसे कंपनी यहाँ से कर देती है। और पीछे कुछ ऊपर भी आप देख रहे हो ये चीज़ें, मतलब ये आपके ही काम आने वाली चीज़ें हैं, हुक्स है, बहुत सारी चीज़ें हैं, एसी वेंट है, ये आपको यहीं पे सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। यहाँ से इनका पूरा मज़ा आप ले सकते हो पीछे से बैठ के। बूट स्पेस तो देख ही रहे हो कितना लाजवाब। नीचे की बात करूँ, स्पेयर व्हील की भी बात करूँगा तो यहाँ सीक्रेट सामान जो आपको वो यहाँ रख सकते हो, ठीक है। स्पेयर व्हील की बात करूँ, यहाँ देखो भाई साहब, यहाँ पे ये है नट, इसको खोलोगे आराम से सारे काम हो जाने हैं यार आपके। बोनट की बात करेंगे, इंजन के सबसे पहले ये रह गई लास्ट ऑफ द मूवमेंट हमारा इंजन है। आइसोलेशन का भाई साहब बहुत भारी भरकम वाला बोनट है, इंसुलेशन की कोई भी ज़रूरत है ही नहीं। 2.2 लीटर का डीजल इंजन, फोर सिलेंडर वाला, 183 bhp की पावर, 420 एनएम का टॉर्क, 420 एनएम का टॉर्क। वहीं अगर ये मैनुअल में होना तो भाई साहब ये साढ़े चार सौ एनएम तक का टॉर्क आपको निकाल के देती है गाड़ी। माइलेज आपको ऑटोमेटिक में तो भाई साहब तो चौदह से पंद्रह के बीच का, और आपको मैनुअल में जाओगे सत्रह से अट्ठारह का एवरेज आपको ये निकाल के दे देती है। निकाल के दे देती मीन्स मतलब निकालती ही है, ऐसा नहीं है कि आपको जो निकालने की कोशिश करनी पड़ेगी उस तरीके से, जिस तरीके से भी आप गाड़ी चलाओगे आपको इतना एवरेज ये देगी ही देगी। ये चीज़ देख रहे हो, लुक्स देख लो यार। ये भाई साहब इस तरीके की वीडियो थी हमारी, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैंने आपको पूरी वीडियो में अच्छे एक वन बाय वन करके सारी डिटेल देने की कोशिश की है इस प्यारी सी सुंदर गाड़ी की, लाजवाब वाली गाड़ी की। आपको कैसी लगी वीडियो हमें ज़रूर बताना, और इस तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ हमेशा, तो please stay connected to my channel and please subscribe, ठीक है, क्योंकि मेरे आगे आने वाले नोटिफिकेशंस भी आप तक पहुँच जाएंगे। तब तक मेरी वीडियो में बने रहना भाई साहब, रोज़ मेरी वीडियो देखना, चैनल को थोड़ा सपोर्ट करना, आगे बढ़ाना। और अगर आपके पास कोई ऐसी क्वेरी है जिसके ऊपर आप पर्सनली कोई वीडियो चाहते हैं, कोई कार है ऐसी या कोई बाइक है, तो प्लीज़ मुझे आप कमेंट में जाके लिख दीजिए और मैं आपके लिए उसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। और इसके लुक्स कैसे लग रहे हैं आपको और प्राइसिंग में कैसी लग रही है, क्या क्या चीज़ें अच्छी लग रही हैं जो इसमें आपको मिली हैं। टी पी एम एस की मुझे कमी लगी है और इसके एक्सटर्नल मिरर जो कि एडजस्ट नहीं हो रहे थे, यानी कि मूव नहीं हो रहे थे, वो होने चाहिए थे।